आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं जो सामान्य जो चर्चा है हमारी वुन्ना करके आज हम यह चर्चा करेंगे श्रीमत भागवतम में कुछ समस्याओं के कुछ निदान दिये गए solutions दिये गए तो उसको हम थोड़ा सा पढ़ेंगे कुछ पांच श्लोक हम पढ़ेंगे यह बड़ा ही महत्वपूर्ण है इसलिए आप लोग बिलकुल ध्यान पूरवक सुनिएगा और यदि किसी को notes बनाना है तो notes बना करके इसको ग्रूप पे भी डाल सकते है जैसे कभी-कभी पहले कंचन वरिंदा माता जी या फिचेतन सिंग ठापर प्रोव डाल दिया करते हैं तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है एक बार हमने इस पर चर्चा की है फिर से एक बार हम चर्चा करें यह श्रीमत भागवत के सातवे इसकंद के पंद्रहवे अध्याय का अठारवा श्लोप हम चर्चा करें और इसके आगे एक एक श्लोप हम चर्चा करते जाएंगे तो आप इसको देखेगा हे राजन आत्म तुष्ट व्यक्ति केवल जल पिकर भी सुखी रह सकता है किन्तो जो व्यक्ति इंद्रियों द्वारा चालित है विशेश रूप से जो जीब और जनन इंद्रियों के वर्ष में होता है उसे अपने इंद्रियों की तुष्टी के लिए घरेलू कुत्ते का पद स्विकार करना पलता है यदि कोई व्यक्ति जिवा और जनन इंद्रियों इसका दास होता है तो फिर जहां भी उसको बढ़ियां खाने को मिलता है वहां चला जाता है और जो भी उसको खाना देने वाला बोलता है उसका काम करने को तयार जाता है और जननेंद्रियां जिसके वश में होता है, जननेंद्रियां भी उसको इधर-उधर जड़ाती है। जो भक्त है, इंद्रियां लोलुपता के कारण छीन हो जाती है। लुपत हो जाता है। तो इंद्रियां लोलुपता के कारण उसका एक तो आध्यात्मिक ज्यान, उनकी जो विद्या है, तपस्या है, कीर्थी है, यश है, वो सब उसका नश्ट हो जाता है। दीरे दीरे उसका जो भी ज्यान है, सब भी लुपत हो जाता है। कौन विक्ती जो आत्म तुष्ट नहीं होता है। कामस्यांतम हिशुत प्रिंग्या भ्याम प्रोधस्यत फलोदया जनोयाती नलोभस्या जित्वा भुक्त्वा दिशो भुवाः। अब कह रहे हैं, भुख तथा प्यास से प्यूरित मनुष्य की प्रबल शारीरिक इच्छाएं तथा आपशक्ता हैं, भुजन करने के बाद निश्चित रूप से नश्ठ होगा। इसी प्रकार यदि कोई क्रोध करता है, तो प्रतारणा तथा उसके फल द्वारा क्रोध तुष्ट हो जाता है। उसके फल द्वारा क्रोध संतुष्ट हो जाता है। कैसे कामस्य अंतम निसंदेह शुथ तिनम्भ्याम, क्रोधस्य एतत फल उदयाद। प्रतारणा का उदय होने उसके फल से। जहां तक लालच की बात है। यदि लालची व्यक्ति संसार की सारी दिशाओं को जीत ले या संसार के प्रतेक वस्तु का भूग कर ले, तो भी वह तुष्ट नहीं होगा। लोभस्य जित्वा, भुक्त्वा, दिशह भुवा। यदि भुमंडल को भी जीत लेगा, तो भी लोभी व्यक्ति कभी संतुष्ट नहीं हो सकता है। संतोष होना चाहिए। दिर्था पूर्वक योजनाय बना कर मनुष्य को इंद्रिय त्रिप्ति की काम पून इच्छाएं त्याग देनी चाहिए। तो ये बहुत ही मात्वपून है, ये मैं आपको दिखाना चाहिए। असंकल्पाज येत कामम कामम प्रोधम काम विवरजनात। असंकल्पाज मतलब संकल्प से determination से दिर्ड निश्चाए कर लिया कि आज से कामवासना या फिर जो इच्छाएं हैं उनको इस तरह से इंटरेटेन नहीं करूगा और अपने शुजूल को और अपने जो आपने भजन का एक नियम बनाया है उसको पालन करिए। तो असंकल्पात जयत कामा जो इच्छाएं बीजीज में आती रहती हैं संकल्प से कि संकल्प है नौ बीस के बाद लेट नहीं होना चाहिए मेरा सोना नौ बीस से ज़्यादा लेट मेरा सोना नहीं होना चाहिए निश्चय कर लियां उसी तरह से इस तरह से कुछ निश्च कर लिया इससे क्या करेंगे इंद्रितिती की इच्छाएं जो है इसको दिष्टा पूर्वक त्याग सकते हैं उसके बाद कह रहे हैं असन कलपाज जैद कामा क्रोधम काम अविवर्जनत क्रोध किसी को अगर आ रहा है तो देखना चाहिए कि जिसके उपर क्रोध आ रहा है त तो कहीं न कहीं किसी किसी हमारी इच्छा की पूर्ती नहीं हो रही होगी और वो इच्छा को अगर हम त्याग दें तो क्रोध भी संतिष्ट हो जागा है वो उसको अगर हम त्याग दें तो सब कुछ खतम फिर क्रोध नहीं हो फिर अर्थान अर्थेक शया लुभा इसी प्रकार इरश्या को त्याकर क्रोध पर विजय प्राप्त करनी चाहिए तो इरश्या को त्याकर किसी व्यक्ति के आगे बढ़ने से यदि आपको दिक्कत होती है तो आप देखेंगे कि उसके उपर बहुत क्रोध आएगा उसके छोटी सी गलती भी कहेंगे ऐसे करना चाहिए इनको ऐसे नहीं करना चाहिए समझ में इनको नहीं आ रहा है जबकि उसके अंदर छोटा सा एक दोश है बाकी बहुत सारे गुणे है लेकिन क्योंकि आप उससे इरश्या करते हैं वो जब भी आगे बढ़ता है या किसी सीनियर डिवूटी से उसका कांटाक्ट हो जाता है कृपा मिलती है कुछ ऐसा होता है पैसे में आगे बढ़ता है गाड़ी करीद लेता है आपको होती है जलन तो जलन की वज़े से अब उसकी छोटी सी भी गलती को इतनी बार बताते हैं इतना दिखाते हैं क्योंकि इरश्या हो गई इसलिए क्रोध तो इरश्या को क्या कर देंगे अगर ये सोचेंगे कि इस संसार में दो लोग भी तो जीच सकते हैं कोई जरूरी तुने कि ये आगे बढ़ेंगे तो इसका मतलब मैं पीछे होगा, मैं भी तो आगे बढ़ सकता हूँ, और गुलोक विरंदावन में तो दोनों की स्थिती स्पेशल जगा रखी हुई है, तो इरश्या का, क्रोध का सल्यूशन बता रहे हैं, इरश्या छोड़ उनका बुरा मत सोचो, आगे बढ़ रहे हैं तो कुल बात नहीं, तुम भी आगे बढ़, धन संग्रह करने के द्वशों पर विचार विमाश करके, लोब का परित्याद कर लिया जाता है, तो आप देखेंगे कि जो भी कोई अनैतिक रूप से धन इकठा करके रखा हुआ ह उसको यूज़ नहीं कररा है, आप देखेंगे उससे लोब झो है भगवान की सेवा में नहीं लगा रहा है, दान भी कर रहा है लेकिन बहुत जादा नहीं कर रहे हैं मतलब समझ जो कि अगर दो लाख रुपए कमा रहा है तो हजार दो हजार रुपए दान कर दिया है तो इस तरह से बहुत सारा पैसा संग्र है अगर कोई कर रहा है तो क्या होता है लोब बहुत बढ़ जाए ऐसे विक्ति जरह सा भी पैसे कहानी कॉंप्रमाइज नहीं कर नहीं मेरा फैरा फायदा इसमें नहीं हो रहा है बहुत लोब बढ़ जाएगा धन करके रखने से लोब में वृद्धी होती है तो धन संग्रह करने के दोशों पर विचार कर विश्मिवर्ष करके लोब का परित्या किया करना चाहिए उसके बाद भयम तत्त्तों विमर्ष फिर कह रहे हैं भय को कैसे दूर करना चाहिए इस संसार के जो भी सत्य हैं सत्य तत्य हैं उनको विचार विमर्ष करके भय को भी त्यार दोना चाहिए जैसे कि मान लोग किसी को भय लगता है कि आगे क्या होगा मेरा थोड़ा सा भय तो ठीक है गुरू से भय होना चाहिए लेकिन आगे क्या होगा मेरा तो आगे क्या होगा तुम जीव हो आगे क्या होगा इस शरीर खतम हो जाएगा अपना रास्ता लो और किससे ज़यादा बढ़ा थोड़ी होगा आम समझए बहुत बढ़ा होगा क्या यहां पे ब्रम बेटकर बन जाओगा तो इस बैड़ा नहीं कुछ भी नहीं पयुछ भी कुछ भी नहीं मिलेगा यहीं फ्यूचर एक दिन साही एक दिन ऐसा आएगा, ऐसे ही class होती रहेगी, इसलिए एक एक दिन करके जीना चाहिए, आज पूरा दिन मैं भगवान की सेवा किया, भगवान का चिंतन किया, एक घंटा, दो घंटा कम से कम, 40 पेज रीडिंग कर लिया, और एक घंटा hearing कर लिया, तो इतना कुछ मैं आज कर लिया हूँ, इस तरह से आज का दिन बहुत सा फर्वा, ऐसे ही जीना चाहिए, एक एक दिन, उसके बाद क्या करें, आन्मिक्षिक्या शोक मोह दंभम महदुपासया, योगांतरायान मोनेना हिंसाम कामाध्यनिहया, आध्यात में ज्ञान की विविचना से शोक तता मोह पर विजय प्रा या शोक दुख जो है, उसके वाज़से वो बहुत प्यूरित है, तो उसको आध्यात्मिक ज्ञान लेना चाहिए, गुरु की शरण में जाकरके आध्यात्मिक ज्ञान लेना चाहिए, आध्यात्मिक ज्ञान का मतलब क्या है, जीव, भगवान और भक्ति, इसके संबन में जो भी बातیں हैं तो आध्यात्मिक यान एक व्यक्ति को ये पढ़ना चाहिए किस तरह से भan माराज हिरन से आकती हो गया थी या फिर प्रहलाद माराज की कहानी, धुरू ओमाराज की कहानी इस तरह से पढ़के, आध्यात्मिक यान की विवेचना करके ये शोक तथा मोह से विजय प्राप्त की जा सकती है उसके बाद दंभम महादुपासया महान भक्त की सेवा करके अहंकार अपने हिरदय से चलाना तो आप कह सकते हैं कि प्रभुजी कोई महान भक्त तो दिखा नहीं अभी तक जो भी भक्त हैं हम सेवक के रूप में रहने चाहिए और उनको महान हमें समझना चाहिए इस तरह से जब हम सेवा करेंगे तो उससे हम अहंकार हमारा क्तम हो जाएगी फिर क्या कह रहे हैं योगांतरायानमवनेना मौन रहकर योगमार के अवरोधों से बचा जासे किसी को लग रहा है कि मजसे बहुत वैशना अपराद हो रहा है बार-बार मुझसे कोई ने कोई गलती हो जा रही है मैं क्यों ध्यान से सेवा नहीं कर रहा हूँ या फिर प्रॉपरली मेरा हरी नाम भी नहीं चल रहा है तो ये सब क्या करना है मौन रहने से योग मार्ग में जो अवरोध होते हैं वो धिरे-धिरे कम हो जाते हैं मौन मुख का मौन भी हर तरह का मौन मौन रहने से योग के मार्ग में जो अवरोध हैं वो कम हो जाते हैं और इंद्रिय त्रिप्ति रोग देने से इरश्या पर विजय पाही जा सकते हैं तो कामाद, हिंसाम कामाद अनी है, जब लोग देखते हैं, आप बहुत मजे ले रहे हो, तभी लोगों को इर्शा होती है, है कि नहीं, लोगों को इर्शा कब होती है, सब इर्शा तभी होती है, जब आपको देख रहे हैं, बहुत कठन तपस्वी हो, जब हमारे रुक्मने क कोई भी उनसे द्वेश नहीं करता है, क्योंकि लोगों को लगता है कि ये भोग करने के लिए कोई प्रयास नहीं करता है, क्योंकि करी नहीं रहा भोग, लेकिन जब किसी को देखते हैं, कि अच्छा, बड़ी-बड़ी काडियों में चल रहे हैं, महंगे-महंगे मुबाइल लेकिन-च्छाатिय। करने कि लिए सब्णा будет घर बनवाब हैं, भूत आगे बढ़ रहे हैं, भोग बढ़रा हैं इनका, तो जब कोई व्यक्ति आपको इंद्रियत रिपति करते खूब देखता है, और उसका मेसाriers लेते देखता है, वाह वाह देखो, देखो कितना अगर आपको लगता है कि बहुत सारे लोग मेरे से इरशा करते हैं यह भी इरशा करता है वो भी इरशा करते हैं सब लोग द्रिप्ति मत करो जादा, उनके सामने तो और भी मत करो, अगर आप बहुत जादा भूग दिख रहा है, तो लोग इर्शा करेंगे आपसे, चीक है, इसके बाद कह रहे हैं, मनुश्री को चाहिए कि अन जीवों के कारण होने वाले दुखों का प्रतिकार अच्छे आचरण स करें, यह क्या करें, क्रिपया भूत जंदुखं दैवं जहिया आत्म समाधिना, आत्म जम योग विर्येना निद्राम सत्व निवे निशेवया, कि अन जीवों के कारण होने वाले दुखों का प्रतिकार अच्छे आच्रण से करें, मतलब अगर कोई आपके साथ बुरा भ प्रतिकार अच्छे आच्रण से, अच्छा आच्रण फिर भी अच्छा ही रखे, और इर्श्या का मतलब उनको नीचे करने का कोई प्रयास नहीं किया, और मानलो उसने पड़ोसी ने कच्छा फेक दिया आपके घर, तो ये नहीं कहा कि तुमने हमारे घर पे कच्छा कैसे फेका, इस तरह से आच्रण ना करके, अच्छे आच्रण करते हुए, कि आपके घर का ये सामा इधर आ गया था, शायद आपने ऊपर बाल्टी रख दियो होगी, गिर गया होगा, तो इसको मैं, ये आप देख लिजिए, इसमें कोई आपका जरूरी सामान तो नहीं है, नहीं तो मैं फिर फेक आउँ इसको, इस तरह से वो कहेगा, आर ये पड़ोसी को दिक कि कचड़ा क्यों फेकते हो मेरे घर पे, तो आपने एक लेबल लगा दिया उसके उपर, कि तुम मेरे घर पे कचड़ा फेकने वाले हो, और अब वो चैलेंज ले लेता है कि मैंने हारना नहीं, अब वो कहेगा कि नहीं, मैंने नहीं फिका, एक कवा आया था, वो बाल्टी लेके का, इस तरह से वो कुछ डिफेंस करेंगे, लेकिन अब वो कभी भी हमेशा इसी ताक में रहेंगे कि कैसे आपको परिशान करें, चाणा की बंडित कहते थे कि आपने पडोसी देश या पडोसी से अक्सर जगड़ा हो जाता है, तो भाग के द्वारा प्रदत्य कष् आपको वो सब कष्ट से चुटका रहनी जाए, और शरीर तथा मन से जो दुख होता है, उसको योग और प्रानायाम आभी से दूर किया जा सकता है, अब सतोगुन का विकास करके, खाने के मामले में, अगर कोई सतोगुन का विकास करे, सात्विक भोजन करे, भोग लगाया तेल वाला नहीं, और ऐसा भी नहीं करें, मैं बिल्कुल टेस्टलेस हो, पर सतोगुन का विकास करके, खाने के मामले में, निद्रा पर विजय पाई जा सकती है, अगर आप सतोगुन में हैं, तो निद्रा पर विजय पा सकती है, आगे फिर क्या रहे, मनुष्य को सतोगु विक्सित करके रजोगुण तता तमोगुण को जीतना चाहिए और तब सुद्धु सत्व के पर उटकर सतोगुण से विरक्ति हो लेना चाहिए ज़ि कोई शद्धा तथा भक्ति पुर्वक गुरु की सेवा में लगा रहे तो यह सब कुछ स्वतह हो जाये गला देखू क्या कह रहे हैं तो कह रहे हैं कि जो कुछ भी उपर मैंने बताया संकल्प से काम जीतने हैं यह सब करना है यह सब एक चीज़ से हो जाए क्या चीज़ हो जाए अपने गुरु के प्रतिद्र भक्ति अगर किसी के अंदर है जो प्रभुजी बोलेंगे वो मैं बस इनी का बहुत है और हर चीज़ एक्सप्रेस कर देंगे बता देंगे कैसा ऐसे हैं हमारी आज शौप बंध है यहां पर यह चीज़ को क्या रहे हैं एतत सर्वं गुरु भक्त्या पुरुशो हियां जसा जहें यह सारी जो हैं सारे भ गुरु भक्ति अगर कोई सिव यादि कोई श्रद्धा तता भक्ति पुर्वक गुरु की सेवा में लगा रहे तो यह सब कुछ स्वतह हो सकता है इस प्रकार प्रकृति के गुणों के प्रभाव पर विजय पाई जा सकती हैं जो कोई भक्ति पुर्वक अगर गुरु की सेवा में लगा रहे तो यह सब कुछ स्वता ही हो जाएगा बस जीवन में एक ही फिलोस्फिय रखना है गुरु मुखः पद्मवाक्या चित्ते ते करिया एक है आर ना करिया में आशे श्री गुरु चरने रती एई से उत्तमगची जे प्रसादे पूरे सरवास तो भक्ति पूरुवक गुरु की सेवा में लगा रहे तो यह सब कुछ स्वता हो सकता है इस प्रकार प्रक्षिति के गुरों के प्रभाव पर विजय पाई जा सकती है है कि ठीक है तो आज हम इसको यहीं पर समाप्त करेंगे हमने कुछ विशेश समस्याओं और उसके सॉल्यूशन के उपर चर्चा किया हमने यह चर्चा किया कि प्रकृति के गुणों पर कैसे विजय प्राप्त किया जाता है भाक्ति पूर्वक गुरु की सेवा में लगे ल कि इसमें अलग अलब चीजों का सॉल्यूशन बताया था जो हमने अभी पढ़ा और सतोगुण को भिक्सित करके रजोगुण तमोगुण से जीतना चाहिए और सद्राइब में गविश्य पर फीनर राउने सटोगुण का विकास करके विर्ति फंव के longer अरो सक्ता सकतता है एक तो उसका क्वालिटी और कॉन्टिटी उने क्वालिटी भी ऐसा नहीं होना लगाना है और शरीर से उत्पन्न या फिर मन से उत्पन्न जो भी कष्ट है वो हठ योग प्राणयाम के द्वारा खतम कर सकते हैं और इरश्या से अगर रहित रहेंगे आप उस वक्ति से इरश्या नहीं करेंगे तो क्रोध को जय कर सकते हैं और अपने भाग किसी जो भी कष्ट मिल रहा है वो ध्यान करके नश्ट हो जाएगे और मनुश्य को चाहिए कि अन्य जियों के कारण होने वाले दुफों का पतिकार अच्छे आच्रण तथा इरश्या से रहित होकर करेंगे उनसे जादा इरश्या मत करिए और आच्रण ठीक रखिए अपना अच्रण ठीक रखिए फिर क्या बताया आध्यात में ज्ञान की विवेचना से शोक और मुह नश्ट होता है महान भक्त की सेवा करके हंकार नश्ट होता है मौन रहकर योग मार की अव्रोधों से बचा जा सकता है और इंद्रिय त्रिप्ति अगर आप रोख देंगे तो आप से कोई इर्श्या लेकर जब देखेंगे लोग अरे अरे देखो देखो इतना यह अपुलेंटली रहते हैं यह लोग क्या बढ़िया इनका जो है इंपले सौधागर में घर बन गया है बहुत भोग कर रहे हैं बहुत मज़े ले रहे हैं वह देख करके व्यक्ति को थोड़ा जलन होने लगए ठीक है ना तो इंद्रित रिप्ति को रोग देने से मैंने आपको धाना दिया रुकुनी क्रिश्ट होगा खुद का सहियम इतना जादा है कि कोई भी उनसे द्वेश नहीं कर लेकिन आप से द्वेश तभी होगा जब कोई देखेगा कि इसमें फाइदा ले रहे हैं इसमें इनकी इंद्रित रिप्ति होगी जब वो देखेंगे तो कहेंगे नए नए इनको नहीं लीडर बना है हम लीडर बनेंगे क्यों मुझे भी फायदा होगा चीखें तो संकल्प करके काम वासना पर विजय प्राप्ट की जाती है और इर्शा करोट से होती है और धन जंगरा करने के दोशों पर विचार विमाश करके लोग का परित्याग किया सकता है और सत्य की विविजना करके भैर का त्याग कर देना चाहिए तो इस तरह से ये 22 चक्टर की कुछ महत्वपून श्लोख है जो कि हमें आज चाहिए ठीक है तो किसी का कोई प्रश्ण है या फिर पुछाब कि जो भी भक्त नहीं कर पाए आशा अर्या मताजी राजु प्रभू राजु प्रभू कल भी आपका नाम आया था आप प्रयास किजिए माला करने का चीक है तो अब हम इसको यहीं पर लोग करते हैं आप सभी भक्तों का बहुत बहुत धन्यवार मैं एक मिनिट हाथ नीचे कर रहा है आप जो हमने चर्चा की कई सारे इस लोग पढ़े किसी का कोई प्रशन तो नहीं है कि हमने जो कई सारे श्लोग पढ़े आज जो भी आज दिसक्रशन हुआ है बाल क्रिशन तो हुआ है अधर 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 अच्छे अधर हमको सुनने को मिलें कभी नहीं मिलाएं कि अधर यह जाता है गलती मगर हमको यह जानकरी नहीं थे हम तो यह कंसे वह में एक फिफ्टी पर्संट तो जानकरी थोड़ा और मिला है इसमें तो आप प्रगती हो सकते है प्रयास करने से रहाट आज तो जाने आपके अधर मतशिय है अधर इसमें एक बहुत बहुत शारे उत्तर पुछने में आज बहुत सारे उतर मिल आपका और बाद बहुत बहुत नारद्मनी का और शुद्य गोस्वामी का जिन लोगों ने श्रीमत भागवतम में इसको इंट्लूट किया और हम लोग शिला प्रहपात की मात्यम से इसको पड़े तैंक यू सो मुच प्रभजी आज बहुत बहुत अच्छा लगा इस लेक्चर को बार-बार सुरेंगे तो फिर थोड़ा तो वक्त हो जाएगा प्रभजी सही मैं थांक यू ब्रभजी घरेक्रिष्णा धंड़त्पड़ा ठीक है ति मैं अभी अच्छा पुमल शर्मनेटज पुमल मेंटज जब लेक्चर लेते हैं तो जब भी हम उनकी क्लास एटेंड करते हैं तो दो-तिन दिन क्लास एटेंड करने के बाद साधना ऐसे इंप्रूव हो जाती कि पते नहीं चलता कि क्या हो गया एक मैजिक ही हो जाता है रिजनल बनाना था रिजनल जोनल सुपर्वाइजर बनाने के लिए तो सब लोग यह चाहते थे पोरी एनाइडी जो नौर्थ इंडियन डिविजन है सब लोग यह चाहते थे कि रिखुनी कृष्ण टो हमारे यहां के सारे प्रेजिडेंट्स जनरल मैनेजर सब लोग चाहते थे कि रिखुनी कृष्ण टो हमारे यहां के जो है बन जाए जोनल सुपर्वाइजर कितने कितना जो है फिर यहां हिमाचल के लिए तो बक्तियाश्य वैश्ण महराज को जनरल सुपर्वाइजर बनाए गया पंजाब घर्याना और दिली के कुछ हिस्सों को फिर रिखुनी कृष्ण को दिया गया लेकिन यह बात सही है कि हम अबरी टाइम बेट करता है कि प्रभु जी कब आया और उनकी क्लासिस कब हमें टाइंड करें तो वो अलगी मतलब डेज होते हैं जो प्रभु जी के असुजेशन मिलती हैं बाकि आपकी तो प्रभु जी है हमारे पर कृपा बात है है ठीक है मुझे बहुत अच्छा लगता है आप जो टॉपर्स में आपका नाम होता है आपकी आपकी ब्लैसिंग्स की वजह से पॉसिपल है दरवाइस हम तो कुछ नहीं कर पा रहे है जाओ जीए ठीक है तो अभी हम इसको यहीं पर समात करते हैं आप सबी बतों का भाब बहुत धन्यवाद मैं सब बतों को अन्मिट कर रहा हूं और फिर इस मीटिंग राम चैनल पर आपको हुए प्रभुजी तान्वात पर नाम अरिष्न पर भुजी तान्वा पर नाम चरह क्षि हूपजी जडने पर नाम। द्रिकृष्णा सभी को दनने पड़ना माताई परुडिभी जी जिरे हैं। अगई पहिए थे जीरे आप प्रशक्राइश जिरे आप दोस्ते जीरे आप बोलेगे अ कैसे व्लूंगों आप लों बहुत है चल अच्छा है सब आपके आपके साहरे चल गहें आपके सबके साहरे चल एंगे साहब प्रभजी बोले ना तरा रुध्याप हो गया तो साहरा लेना जरुडी हो गया पहले रामचंद प्रभजी कही साहरा है बातने स्कार लाई नहीं पर बातने लाई पहरा सात्र साल दे भरे में लाजमी होना, रे कमों मरें, बोता भी, पैर सिवेती कि कभी भी सब्कम को.. कर प्रभी शबको दंडवत प्रणाम, मैं अने से प्रस्तान होगो है, किसी है, और ये, हारी.. और ये, वे कुछ आप सेटो.. आरे खृष्ण प्रभुजी दंडवत्रुनाम, आपको याद करा मैं, आपको याद करा मैं, बुख्वितर आइन परेशन में, बगश लोग कंटस्ट में, अब क्या वैदा आपका दुमपगड के भी हैं, नहीं सा क्यों सकते हो डरे, आप अपके अंदर में हो रा जुमान प प्राबुजी जित्ता आरा हुथ तो भूही बहुते अभी जल्दी जल्दी बुद्धे नहीं जिसे लिए बसे अगले जनम में पूरा इक्दम सुद्वाइश्णों के गर में पैदा हो ते अगले जनम का सुचे तो ना हम तो सीधा वाइकुट ना मैं आपकी दूपावले आपने तो आपने तो नटकने आदर भीचै आते अब डात की मैं पर माद दिये तो क्या कि Hare Krishna, dandavad. पंदिर में? कब गए? 4.35 बस, आपी सुनोनो एक दूस लोग हो इसे वागत करेंगे तो अच्छा रहेंगे और प्रोजी मैं तेली पुक रीडिंग हो रहा है प्रोजी कैसा करेंगे अपने एक जूम पे करेंगे ने तो मेरा कैसा भी चार से पांच चलरा क्लास प्रोजी कैसा करता है अपका वाइस काट वर अपर शेय से साध़ अचे करेंगे प्रभू आदा अगन का शाम में अब शाम में काई क्यों बलता चेस साथ पजे के बाद एक तरम कस्टमर्स रश्य हो जा रहा है क्या औरा वल्दो पूरे घरम को जाने कर देश करेंगे अग्या यह इन और ना रहा रव्य आध को दस बहर शाड़े नह ज़ुआ आव दस बज बज़े विजनेस बढ़ा दिया में उत्रें मैं बहुर हो सबरे 8.30 तो 9.30 तो कि अच्छा है न अच्छा है न बाद करेंगे आज बात कर तुमें आज फिर बोल तो आपको बाद कर बोला को एफ कर कर रदो झाल झाल